Hi everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे moongfali ka halwa. आपने कभी ट्राई किया है? अगर हाँ तो मुझे ज़रूर बताइएगा और आपने कैसे बनाया है ये भी बताइएगा। तो चलिए आज हम बनाते हैं moongfali ka halwa. बहुत ही ज़्यादा healthy होता है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि moongfali कितनी healthy होती है, मीन्स उसमें बहुत सारा protein होता है, तो हम उसे बनाते हैं। बेशक ये भी बहुत healthy है। तो सबसे पहले आपको moongfali को धुल लेना है। अगर साफ़ moongfali है तो आप उसे डायरेक्ट ग्राइंड कर लीजिए। मैंने moongfali को धुल लिया है, अब हम उसे ग्राइंड करेंगे। देखिए ऐसे फाइन पाउडर बन गया है। बहुत ही ज़्यादा फाइन नहीं करना है, थोड़ा दरदरा रहेगा तो चलेगा। फिर मैंने गैस पे चढ़ा दिया है पैन। पैन गर्म हो जाने पर मैंने डाल दिया है एक चम्मच Desi Ghee. Desi Ghee थोड़ा पिघल जाएगा, उसके बाद हम उस पाउडर को डाल देंगे जो moongfali का पाउडर हमने बनाया था, और इसे हम अच्छे से रोस्ट करेंगे। इसे हमें मीडियम लो फ्लेम पे रोस्ट करना है। आप इसे हाई फ्लेम पे मत रोस्ट करिएगा वरना जल जाएगा पाउडर। मीडियम लो फ्लेम पे लगातार चलाते हुए रोस्ट करेंगे। लगभग पाँच से सात मिनट लगेगा। अगर इतना ही पाउडर है जितना मैंने ले लिया है उतना ही है तो आपको पाँच से सात मिनट लगेगा। और इसे अच्छे से रोस्ट करना है वरना हलवे में कच्चा सा टेस्ट आएगा, वो कच्ची moongfali का टेस्ट आएगा। तो अच्छे से रोस्ट कर लीजिएगा इसे। पाँच सात मिनट आराम से रोस्ट करने में लगेगा। जब moongfali का पाउडर रोस्ट हो जाए तो हम उसमें डाल देंगे पानी। आप पानी की जगह दूध भी डाल सकते हैं। मैंने इस टाइम पानी डाल दिया है अभी। तो पानी में हम इसे पका लेंगे, लगातार फिर चलाएंगे वरना जल जाएगा नीचे से। फ्लेम को हमें मीडियम रखना है एंड हम लगातार चलाते हुए इसे पकाएंगे। Moongfali ka halwa बहुत tasty लगता है, आप ट्राई ज़रूर करिएगा एक बार। देखिए जब इसमें उबाल आने लगे तो हम इसमें चीनी डाल देंगे, या तो आप Mishri डाल दीजिए अगर आप व्रत में यूज़ कर रहे हैं तो, मीन्स व्रत के लिए बना रहे हैं तो Mishri डाल सकते हैं। अपनी टेस्ट, टेस्ट अकॉर्डिंग Mishri या चीनी डाल दीजिए। जब halwa थोड़ा थिक हो जाए तो हम उसमें डाल देंगे इलायची पाउडर। मैंने इलायची को कूट लिया है, इलायची दाना को, और मैंने डाल दिया है इसमें। फिर हम थोड़ा चलाएंगे, बस लगभग हो गया है। इसमें हम डाल देंगे Dryfruits. अपने मनपसंद का Dryfruits कोई भी डाल दीजिए, सब चलेगा। देखिए halwa काफ़ी थिक हो गया है। तो अब मैंने इसमें डाल दिया है एक कप दूध। आप अगर पहले दूध डाल रखे हैं तो इसको इस टाइम स्किप कर सकते हैं, या अगर आपकी कंसिस्टेंसी ज़्यादा थिक हो गई है, आपको थोड़ा पतला करना है तो आप दूध फिर से ऐड कर सकते हैं इसमें। दूध डालने के बाद अगले एक मिनट तक हम फिर चलाएंगे और फिर गैस के फ्लेम को कर देंगे ऑफ। एंड then हमारा halwa बनके तैयार है। बहुत ही tasty halwa बना है। आप इसे व्रत में खाइए या आप अपने बच्चे को लंच में दीजिए, breakfast में दीजिए। बहुत ही healthy है, बहुत ही हाई protein डिश है ये। एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा एंड मुझे बताइएगा कि आपको ये halwa कैसा लगा। देखिए हमारा halwa तैयार है। हम इसमें Dryfruits से गार्निश कर देंगे एंड टेस्ट करने की बारी आती है।
देखिए काफ़ी अच्छा दिख रहा है, ये tasty दिख रहा है खाने में, ऑफ कोर्स tasty है। मैंने तो पहली बार खाया था एंड नो डाउट मुझे बहुत पसंद आया। मैंने तो बहुत मज़े से खाया है। आप भी ट्राई कीजिए एंड मुझे बताइएगा कि आपको कैसा लगा। Please like the video if you like the recipe and share among your friends and family and please subscribe the channel. Thank you so much for watching. Please stay connected and we will and we will meet in the next recipe very very soon. Till then, bye, take care and stay happy. Thank you so much for watching.